हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। तो गाइस, आप सभी का फिर से हमारे YouTube channel Dr.kapilhalthcare में स्वागत है। गाइस, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे एक ऐसे पॉपुलर syrup के बारे में जिसका काम है बरसों पुरानी खांसी को जड़ से ख़त्म करना। गाइस, आपको किसी भी प्रकार की खांसी हो रही हो, बलगम वाली खांसी हो रही हो, सूखी वाली खांसी हो रही हो, या गले में बहुत ज़्यादा खराश हो रही हो, मतलब ये जो टॉनिक है, ये syrup जो है, ये आपकी दस से भी ज़्यादा बीमारियों को ठीक करने का काम करता है। तो गाइज़, आज की इस वीडियो में हम पूरी डिटेल से आपको समझाएंगे, वीडियो में अंत तक बने रहना। और गाइज़, आपसे मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए। चलिए बात करते हैं इसकी बेसिक डिटेल के बारे में। तो गाइज़, सबसे पहले हम बात करेंगे इसके नाम के बारे में। गाइज़, इस syrup का नाम है Benadryl। ये Benadryl के नाम से आपको मेडिकल स्टोर पे मिल जाता है। जैसे कि आप डायग्राम में देख रहे हैं, बिल्कुल इसी प्रकार का आपको ये मेडिकल स्टोर पे भी मिल जाएगा। मेडिकल स्टोर वाला बहुत ही ईजिली आपको ये दे देगा। कंपनी की बात करें तो इसे स्मार्ट कंपनी द्वारा बनाया जाता है, जो कि एक बेस्ट कंपनी है। एमआरपी की बात करूँ तो ये एक सौ चौदह रुपये से लेके एक सौ बीस रुपये के बीच में आपको ये डेढ़ सौ एम एल का एक syrup किसी भी मेडिकल स्टोर पे मिल जाएगा। अब इसके यूज की बात कर लेते हैं, इसके बेनिफिट की, कौन-कौन सी बीमारियों में हम इसे ले सकते हैं। तो गाइज़, मैं आपको बता दूं, अगर आपको सर्दी खांसी जुकाम है तो उस कंडीशन में आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर किसी के गले में खराश हो रही है, जुकाम हो रहा हो, या बलगम हो रहा हो, या नाक से पानी आ रहा हो, आँख से पानी आ रहा हो, आँखों में एलर्जी हो गई हो, नाक में एलर्जी हो गई हो, नाक में कंजेशन हो गया हो, या गाइस गले में खराश हो गई हो, या चेस्ट पे बलगम जम गया हो, फेफड़ों में बलगम होगा, तो ये करता क्या है, उसको ये बलगम को पिघला कर बाहर निकालने का काम करता है। तो गाइज़, आपने देखा कितनी भी पुरानी खांसी हो उसे जड़ से ख़त्म कर देगा। मैंने देखा है बहुत सारे भाइयों को सुबह उठते ही या रात को सोते समय बहुत ज़्यादा खांसी होने लगती है, सूखी खांसी होने लगती है, खांसते खांसते उनको बिल्कुल भी आराम नहीं मिलता। उस कंडीशन में अगर आप इसका सेवन करते हैं तो आपको काफ़ी अच्छे इसके रिजल्ट देखने को मिलते हैं। और गाइज़, ये दो से तीन दिन के अंदर ही आपकी खांसी को ठीक कर देगा। तो गाइज़, ऐसी ही इंटरेस्टिंग और नॉलेजफुल वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करके बेल आइकन को प्रेस कर लें, ताकि गाइज़ मैं जो भी वीडियो अपलोड करूँ उसकी नोटिफिकेशन, उसकी जानकारी आपके पास सबसे पहले पहुँच जाए। चलिए बात कर लेते हैं हम इसकी डोज के बारे में। तो गाइज़, इसकी जो डोज है वो पाँच M L T D S में लेना होता है, यानी कि दिन में तीन बार अडल्ट पेशेंट के लिए। अट्ठारह साल से ऊपर के जो है वो पाँच एम एल इसको दिन में तीन बार ले सकते हैं बिना पानी के।
अगर बच्चों की बात की जाए तो मैं आपको बता दूं, इसकी जो डोज़ है वो बच्चे की एज, वेट, कंडीशन को देखकर ही डॉक्टर प्रिस्क्राइब करते हैं। अपने मन से इसकी डोज को ना लें। तो गाइज़ ये थी इसकी डोज। फिर भी आपकी जानकारी के लिए बता दूं, अगर आपका बच्चा 10 साल से 18 साल के बीच में है तो आप उसे भी ये 5 एम एल दे सकते हैं दिन में 3 बार, सुबह, दोपहर, शाम। अब बात कर लेते हैं गाइज़ हम इसके साइड इफ़ेक्ट की। तो गाइज़ मैं आपको बता दूं, इसके कुछ भी साइड इफ़ेक्ट नहीं हैं। हालांकि अगर आप इसकी डोज को ज़्यादा लेते हैं तब इसके आपको साइड इफ़ेक्ट देखने को मिल सकते हैं, जैसे कि वोमिटिंग हो सकती है, सिर में दर्द हो सकता है या शरीर पर रैशेस हो सकते हैं। ये कुछ इसके कॉमन से साइड इफ़ेक्ट हैं। इसके अलावा अगर आपको कुछ साइड इफ़ेक्ट देखने को मिले तो घबराए बिल्कुल नहीं, अपने डॉक्टर से कंसल्ट करें, अदरवाइज़ वो आपको और कोई सा कफ सिरप रिकमेंडेड करेंगे। तो गाइज़ ये थी आज की वीडियो, I hope आपको अच्छी लगी होगी। तो गाइज़ अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो गाइज़ मिलते हैं नई वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।